सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल वाइब चैनल को और बेल आइकन को दबाएए मेरे लेटेस टेक्निकल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए के लिए सबस्क्राइब के लाइब चैनल के की लिएक काउरेण थाउ सबस्क्राइब क्या आएब चैनल कम पहले को तर चैनल झाल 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 हलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक ऑन माई यूट्यूब चैनल टेकनिकल वाइब्स और आज मैं आप स्थप के सामने लेके आया हूँ अंडा की नियू सीबी एसपी साइन वंट्रेंडिफाइब्स सीसी जो की तो यहां पर देखने के मिलते हैं इसमें कुछ अलग स्पेसिफिक फीटर्स और कुछ नई टीटियल्स आपको देखने का मिलेगी तो यहां पर आपको देखने के मिलते हैं अनलोग प्लस डिश्टल मिटर की कॉंबीनेशन यह देख लो आप अनलोग प्लस डिश्टल मिटर की कॉंबीनेशन काकी अच्छी दी गई है यहां पर आपको नीटरल की आइकोन देखने के मिलते हैं पासिंग लाइट की आइकोन देखने के मिलते हैं इंडिकेटर की आइकोन देखने के मिलते हैं यहां पर आपको देख देखने के मिलते है और ना पे आपको left hand side side ते आपको सामने के तरफ क्लश देखने के मिलती है front side में passing light deeper up down turn light switch plus horn और नीचे के side आपको देखने के मिलते हैं यहाँ पे चॉक जिसे आप चॉक कम ज्यादा कर सकते हो right side में आपको देखने के मिलती है front brake और यहाँ पे self यह राट 124.7 CC की इस बीज पोर इंजिन जो कि आप गेर शिफ्टिंग के साथ अताफिक इसमें आप पांच गेर आपको देखना को मिलती है फ्रंट गेर जो है वह आगे की ओर लगती है चार गेर जो है बैक साइड में लगती है आप में आपके किक एक यह रहा किक यह रहा सामने की आपकी त्यूल फंट प्राइब ट्रेड टिंच साथ में यहां पे अंडा की लोगों दी गई है जो की काफ़ी अट्रेक्टिव है और यहां पे साथ माटेच की गई है डेल्टा जिससे बाइक की लुक जो है वो पहले की मुकावब हॉंडा साइं से काफ़ी इंफ्रूब हो गई है सामने की आपको देखने के मिलती है जोये हेड लाइटस जो है वह Heads फेले के मकाबिद काफी इंप्रूब की गई हाँ पर सामने में आपकोτο में लोग को लिगता दील का जए है और चुर्ज IS माइक कीज केoplurb में होलांडा Campaign की मुकाबले यह रहा बैक लाइट साथ में आपको नीचे देखने को मिलती है टर्न राइट्स जो की काफी एट्रेक्टिव रूप दी गई है 2017 एडिशन होंडा सीवी साइन की कंपेरिजन को काफी कंपेर करती है यह रहा ड्रम ब्रेक्स और अलॉइ वेल और जो टायर्स जो है वो स्यटी जूबलेस टायर्स इसमें दी गई है और सामने की जो फ्रंट सस्पेंसर्स में वो काफी गुड़ कॉलेटी की दी गई है यह रह अलॉइ वील सीट की बाइक सीट की टायर्स जो की ट्यूबलेस है यह रहा सामने सामने सैलेंसर जो की पहले की मुकावित काफी हिंट्स प्रूब की गई है साथ में इसमें स्टील बॉड़ी भी अटैच है इस साउंड है वो काफी स्मूथ है देखने का मिलते है यहां पर अब मैं आपको इंजन स्टार्ट करके दिखाते हूं तो मैं यहां पर इंजन स्टार्ट करता हूँ पाइक की जो उतने से इंजन की हो काफी पहले से बेटर की जाई है यहां बहुत यहां इंजन की साउंड कल्पी काफी स्मूथ है आप देख पा रहे होगे तो यहां पर जो बाइक की जो रिव्यू है वो कंपलीट हो चुकी है अगर आप लोग को लगती है कि कुछ इंपोर्टन नोट्स मैंने छोड़ दिया है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट करें वहां पर आपको सारी इंफोर्मेशन दी जाएगी आई होप अगर आप लोग को मेरे वीडियोज अच्छी लगती हो तो प्लीज मेरे वीडियोज को लाइक करें सेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूलें तो तब तक के लिए बाइ जैहिन वन्दे मात्तब करें दो ना tomar तो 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 फीडियोज बाइन ये जाब सेर क्रिए जीम अरूं सेर का बाइनों सेर का सीर का सब्सक्राइब झाल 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 झाल